क्या आप YT Studio में सिर्फ कितने वीऊज आ रहे हैं, कितने सस्क्राइबर बड़े हैं, कितना वाच टाइम है या फिर आपकी इंकम कितनी हुई है, यही चीज़े चेक करते हैं YT Studio में आप बहुत सारी चीज़े, डीटेल चीज़े चेक कर सकते हैं, और YT Studio खुद आपको आपके YouTube चैनल को ब्रो करने में बहुत ज़ादा है, अगर आप उसे सही से चलाना और उसे सही से चेक करना सीख जाएंगे तो YT Studio आपको सिर्फ आपके चैनल का डेटा ही नहीं देता है, आपको क्या improvement करनी है अपनी चैनल में और किस-किस topic पर वीडियो बनाने से अच्छे views आएंगे, यह सारी चीज़े बताता है अगर आप YT Studio को सही से चलाना सीख जाएंगे, तो आपका चैनल अपने आप तेजी से ग्रो होने लगेगा तो आज की वीडियो में, YT Studio में आप डीटेल चीज़े कैसे देख सकते हैं, जो की आपकी चैनल की ग्रो होने में बहुत जादा help करेगा यही topic मैं cover करने वाली हूँ, वीडियो को शुरू करते हैं पर उससे पहले Hello Friends, मैं Supriya Singh आप सभी का स्वागत करती हूँ A to Z content में अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक और चैनल को सिस्क्राइब जरूर करियेगा YouTube related ऐसी बहुत सी वीडियो देखने के लिए तो Friends, चलिए चलते हैं सबसे पहले phone की screen पे और हम चलते हैं YT Studio में YT Studio क्या होता है? YT Studio में आप views देख सकते हैं, last 28 days में कितने views आए हैं कितने subscriber है, कितना watch time है, आपकी income किती है, यह सारी चीजे तो आप देख ही सकते हैं यहां पे आप देख सकते हैं, analytics लिखा गया है, analytics के उपर हम click कर देते हैं analytics के उपर tick करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं, search लिखा गया है search के उपर हम click करते हैं, search के उपर click करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं explore topic मतलब मेरी audience और क्या क्या topics देखना चाहती है top searches YouTube पे सबसे ज़्यादा top में search क्या किया जा रहा है यह जो तीन topics है इस पे audience सबसे ज़्यादा search कर रही है अब यहाँ पे जो arrow बना है इस पर मैं click कर देती हूँ और click करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे topics है जो की audience सर्च कर रही है और इस topic पर अगर मैं video बनाती हूँ तो video में बहुत ज़्यादा views आने के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि यह जो सारे topics है वो ज़्यादा से ज़्यादा audience सर्च कर रही है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले यह वाली setting नहीं थी कि यहाँ पे आपको video save करने का option भी मिलता है मतलब कि आपको जो जो यहाँ पे अच्छा लग रहा है topic उसके उपर आप इस तरीके से टिक करेंगे तो यहाँ पे जो heart बना हुआ है वो red हो जाएगा और फिर आप यहाँ से choose कर सकते हैं कि आपको किस किस topic पर आप video बनाएंगे या फिर आप interested है बनाने में आप यहाँ से save करके इसे रख सकते हैं audience के द्वारा सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला topic है यह तो जाहिर सी बात है कि अगर जादा audience इसे search कर रही है आप video बनाएंगे तो आपकी video में views आने के chances भी बढ़ जाते हैं next हम यहाँ पर content के उपर टिक कर देते हैं content के उपर टिक करने के बाद आप यहाँ पर यह भी देख सकते हैं कि आपके views किसमें जादा आ रहे हैं long video में, short video में next आता है overview overview में आप जाएंगे अगर तो यहाँ पर आप आपके last 28 days में कौन सी videos आपकी सबसे ज़्यादा देखी गई है audience ने किस video को सबसे ज़्यादा देखा है यह दिखाई देगा last 28 days के उपर हम click कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर आप videos देख सकते हैं कौन सी सबसे top में है और जो video आपकी सबसे ज़्यादा top में है, ठीक है उसी के according आपको और भी videos बनाने हैं, जो video आपको ओडियोंस को सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है उसी के हिसाब से आप और videos बना सकते हैं इसके अलावा अगर आप real time 48 hours के उपर क्लिक करते हैं मतलब 2 दिन का data आपको यहाँ पर दिखाई देगा और 2 दिन के data में audience को 2 दिन में कौन सी video आपकी सबसे ज़्यादा अच्छी लग रही है कौन सी video को सबसे ज़्यादा views आ रहे हैं यहाँ से आप चेक कर सकते हैं और जिस video को सबसे ज़्यादा प्यार मिल रहा है ना उसी type की videos आप और ज़्यादा बनाईए और इससे फाइदा यह होगा कि आपकी videos में views आने के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे अब जैसे कि यहाँ पर मैंने एक video upload की थी behind the scene था यह video हो सकता है आपने यह video देखी भी हो behind the scene वाली मैं इसके ओपर click कर देती हूँ इस video में बहुत ज़्यादा views आ रहे थे subscriber भी बढ़ रहे थे आप देख भी सकते हैं 3 लाख के करीब views complete होने जा रहे हैं और इसमें जो subscriber है वो भी तेजी से बढ़ा है एक छोटी सी video के वज़े से तो मैंने वापस से उसी को ध्यान में रखते हुए सेम बैसा ही एक और video create किया behind the scene का तो आप देख सकते हैं उस video में भी अच्छे खासे views आए हैं अभी बहुत जारा time नहीं हुआ है इसे upload करके फिर भी आप देख सकते हैं कि 57 के तक views आए हुए हैं मतलब इतने जादा है और subscriber भी इतनी तेजी से बढ़े हैं एक छोटी सी video बनाने से ये फायदा हुआ है तो आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है जिस video में आपके सबसे जादा views आ रहे हैं उसके हिसाब से ही आपको और भी videos बनानी है उसी topic पर और भी videos जब आप बनाएंगे तो आपके views और जादा तेजी से बढ़ेंगे और कभी भी जब आपकी video कोई चल रही है आपकी videos में अच्छे views आ रहे हैं तो आपको इसी topic के उपर थोड़ा सा अलग-अलग changes करके उसी topic से similar आपको कम से कम 2-3 बार video बनाना चाहिए next हम यहाँ पर click कर देते हैं audience के उपर audience में आप देख सकते हैं कि आपकी audience कितनी returning है कितनी new है और किस time पर आपकी audience ज़्यादा active रहती है और जब ज़्यादा active रहती है तभी आपको video upload करना है यह सारी छोटी छोटी चीज़े होती है लेकिन आपकी channel को grow करने में बहुत ज़्यादा help करती है जब आप समझेंगे कि आपकी audience किस age group की category में आता है तो आप decide कर पाएंगे कि उनका free time क्या होता है और तब आप video upload कर सकते हैं तो वाइटी स्टूडियो की छोटी छोटी चीज़े होती है लेकिन बहुत ज़्यादा important होती है जो कि आपको समझना होगा और आप अच्छे से समझेंगे तो ही आप सही time पे video upload करके views बढ़ा पाएंगे मैंने इस topic पर already video बनाया हुआ है कि आपके YouTube चैनल पे सही time क्या होता है video upload करने का अगर आपने वो video नहीं देखी है तो उस video का link आपको description box में मिल जाएगा आप देख सकते हैं अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी audience आपकी video देखने के अलावा और इस-किस YouTube creator की video देखती है यह सारी चीज़ें जानना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इससे आपको यह पता चलता है कि आपकी audience क्या video देखना चाहती है यहाँ पे देखिए रक्षा की रसोई वीडियो को कैसे शूट करना है कुकिंग वीडियो शूट कैसे करना है हाउ टू शूट कुकिंग वीडियो बिग अपडेट पांच ऐसी गलतियां इस topic से related videos मेरी audience दूसरे के channel पर जाकर के देख रही है तो मैं यह समझ पाऊंगी कि मेरी audience यह video भी देखना चाहती है तो मैं उस topic से related video भी बना सकती हूँ ठीक है तो इससे फायदा यह होगा कि हमारे भी channel पर views आएंगे क्योंकि audience उस topic पर interested है उस topic पर video देखना चाहती है तो आपको भी यह चीज़ जा करके अपने YT studio में चेक करना है और इसी से related videos upload करने है अब मैं आपको last सबसे important feature बताने जा रही हूँ जो कि आप YT studio में चेक कर सकते हैं और इसे आपको जरूर चेक करना चाहिए बिना इसे चेक किए आप अपने YouTube channel को कभी भी grow नहीं कर पाएंगे ठीक है तो चलिए मैं यहाँ पर एक वीडियो के उपर select कर लेती हूँ Your weekly recap is here जब इस बारे में YouTube ने update किया था तब वीडियो बनाई हुई थी और आज भी मैं इसके बारे में introduce करूंगी आपको क्यूंकि इस update के हिसाब से आपका जो week का एक हफते का जो data होता है YouTube खुद उस पे data निकाल करके किस पे अच्छे views आए हैं आप देख सकते हैं इसके उपर click करेंगे तो आप देख सकते हैं 4 videos, 3 shots and 2 posts ठीक है किस पे इन 7 दिनों में किस वीडियो पे अच्छे views आए हैं How to edit videos for YouTube, V-log कैसे बनाए, cooking recipes cooking recipes यह सारी जो topics है यह topics जो है इस पे ज्यादा सर्च हो रही है audience को पसंद आ रहा है तो इस topic पर अगर मैं video बनाऊंगी तो इस पे views अच्छे खासे आएंगे तो यह 7 दिन में 7 दिन का data मुझे YouTube खुद बताता है YT studio में और यह सारी videos जो है जो top list पे चल रही है जिसे सबसे जादा YouTube पर मेरे channel पर देखा जा रहा है यहाँ पर views इतने views मिले हैं इतने likes मिले हैं इतने comments मिले हैं यह सारी चीज़े यहाँ पर दिखाई देती हैं यह सारी चीज़े YT studio में आप जब बारिकी से चेक करेंगे YT studio को समझेंगे समझ पाएंगे और समझ पाएंगे तो जाहिर सी बात है अच्छे से वीडियो बनेंगे अपलोड होंगे और अपलोड होंगे तो views भी ज़रूर आएंगे उम्मीद करती हूँ यह वीडियो आपको अच्छी और helpful लगी है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करियेगा मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई